तो हेलो फ्रेंड्स वर्कम बैक तो मैं चैनल तो आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं नीडेड इरेजर जासा कि आप जानते हैं कि नीडेड इरेजर का यूज हम लोग हाइलाइट्स करने के लिए यूज करते हैं और यह बहुत ज्यादा कॉस्टली मार्केट में मिलता ह और इसका हम इसको बनाने के लिए हम यूज करेंगे डूम का इरेजर जो कि आपको बेसे कि लिए किसी भी शॉप पे मिल जाएगा जहां पर आप एरेजर लेते हो या पर आप बुक्स लेने चाहते हो आप वहां से डूम से देदर ले सकते हो और मैं यहां पर अपना एक ओ जाएंगे मैं उसे कलेक्ट करूंगा और उससे ही मैं इरेजर बनाने का प्रोसेस आगे बना होगा तो मैंने जितना मुझे बनाना था मैंने उतना कलेट कर लिया है और मैं पहले से थोड़ा ता बना कर रखा हूं और आपको उसे अपने पाम पे लेकर रप करना है और जित को बढ़े जिसे वह और भी ज़्यादा सौफ्ट हो मेरा रेजर कंप्लीट ही होने वाला यह विस्पीं थोड़ा से और काम है इस है आपको फोसे मशल ना है बहुत अच्छे मसलना है इसे कि वह गदम ही ज़्यादा सौफ्ट हो जाए और उसे पाम पे लिए के जब रब करेंगे आप तो अपके हाथ की जो गर्मी होगी वो उसके वज़ए से वो जो बहुत ही जादा स्टिकी और वो मोल्डेबल हो जागा तो लोगा मेरा रिज़र हो गया तयार मैं es다 यूज्म करने वाला हूँ अपने पेस्फे तो लाइट पीजिए करने वालाँ हूं कि मेरे शेडिंग कंप्लीट हो रहे और मैं उसे ब्लेंड करके देन मैं उसके ऊपर नीडेड इरेजर का यूज करके थोड़े थोड़े हाइलाइट से फिर इरेज करने वाला हूँ तो जैसे आप देख सकते कि बहुत ज़्यादा अच्छे से इरेज हो रहा है और आप इसे हाइलाइट के लिए यूज से सकते हैं औ और देखते हैं कि क्या यह से इरेज कर पाता है अब मैं इसे ब्लेंड करूंगा और फिर मैं उसके ऊपर यह नीडेड इरेजर ट्राइ करूंगा तो जहां तक मुझे लग रहा है यह बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है और आप इसे डार्क एरिया वे भी यूज कर सकते है बैट यह यूज कर समय ब्लैक हो जा रहा है अभी मैंने मार्समेलो का एक ड्राइंग मनाया था मैं उस पर यूज कर रहा हूं यह भी अच्छे से हो रहा है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो प्लिस वीडियो को लाइक चैनलों को सब्स्राइब और कमेंट जरू करेगा थैंक्स फर वाचिंग